इंडिया में हमारे पास गुजराती, मारवाड़ी, सिंधी जैसे कुछ कम्युनिटी है जो बिजनेस में अपने झंडे गाड़ चुकी है। तो आइए इस वीडियो में हम mohnish pabrai की किताब the dhandho investor से जानते हैं कि इन कम्युनिटी के पास कौन सा फार्मूला है जो बिजनेस में उन्हें इतना ज़्यादा रिच बनाता है। आपने स्टॉक मार्केट में सुना ही होगा कि हाई रिटर्न चाहिए तो आपको हाई रिस्क लेना पड़ेगा, लेकिन गुजराती लोग कुछ अलग सोचते हैं। उन्हें तलाश होती है एसिमेट्रिक अपॉर्चुनिटी वाले बिजनेस की, जहां जिसमें अगर वो जीते तो फायदा हो, अगर वो फेल हो गए तो कुछ खास फर्क ना पड़े। क्या आप जानते हो अमेरिका में रहने वाले गुजराती एक एवरेज अमेरिकन से ज्यादा कमाता है? अगर हम देखें तो यूएस की 1% पॉपुलेशन इंडिया है और इसी 1% में आते हैं थोड़े से गुजराती पटेल हैं। लेकिन हैरान कर देने वाली बात यह है कि इतने थोड़े लोग ही अमेरिका के 50% से ज्यादा मॉडल बिजनेसेस के मालिक हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि पटेल्स अमेरिका पहुंचे कैसे और क्यों उन्होंने मॉडल बिजनेस को ही चुना। जैसे ज्यादातर लोग खेती छोड़कर शहर आ जाते हैं क्योंकि हर जेनरेशन के बाद होने वाले बंटवारों में एट the end बहुत ही कम या ना के बराबर जमीन बचती है और इसी कारण से गुजराती पटेल का ग्रुप बिजनेस करने के लिए युगांडा चला गया और वहां उन्होंने बहुत अच्छा खासा बिजनेस किया और अच्छी खासी वेल्थ भी बनाई। लेकिन तभी 1972 में युगांडा में एक डिक्टेटर पावर आया जिसने गुजराती पटेल की तरक्की देख के उनकी सारी दौलत छीन ली और उन्हें युगांडा से निकाल दिया। अब इस सिचुएशन में युगांडा से निकाल दिए पटेल्स को एक नई जगह की तलाश थी, इसलिए कुछ पटेल्स अपनी बची खुची वेल्थ लेकर यूके, कनाडा और अमेरिका में जाके सेटल हो गया। क्योंकि गुजराती पटेल ज्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, इसलिए जब 1973 में अमेरिका पहुंचे तो ब्रोकन इंग्लिश के साथ अमेरिका में व्हाइट कॉलर जॉब करना उसके बस की बात नहीं थी। और तभी अरब के कुछ देशों में कॉन्फ्लिक्ट की वजह से अमेरिका में ऑयल क्राइसिस चालू थे, जिसकी वजह से पेट्रोल के दाम बढ़ गए थे। लोगों ने घूमना फिरना, ट्रैवल करना बंद कर दिया था। As a result motel business यानी कि हवाई पे बने 20 से 25 कमरे वाले छोटे होटल की हालत काफी खराब थी। बहुत से मोटेल ओनर्स अपने मोटेल बिजनेस को बेचने वाले थे, जिससे मोटेल की प्राइस गिरकर बहुत ही सस्ती हो गई थी। और जो मोटेल्स खरीदना चाहते थे बैंक उनको 90% लोन दे रही थी। और युगांडा से निकालने के बाद पटेल्स के पास ना ही बहुत ज्यादा सेविंग थी और ना ही रहने के लिए घर। तो इन गुजराती पटेल्स ने 90% बैंक से लोन लेकर और बची खुची सेविंग का डाउन पेमेंट करके मोटेल खरीदे। उनको पता था कि ये प्रॉब्लम टेम्परेरी है, थोड़े टाइम के बाद जब मार्केट की हवा बदलेगी तो सब फिर से नॉर्मल हो जाएगा। पटेल्स के पास रहने के लिए घर नहीं था, तो मोटेल के एक कमरे में उनकी फैमिली रहती और मोटेल के स्टाफ को निकाल के वो घर के फैमिली मेंबर्स की सारा कामकाज संभालने लगे। तो इस तरह मोटेल बिजनेस को एक लो कॉस्ट बिजनेस में कन्वर्ट कर दिया ताकि वो इस क्राइसिस में सर्वाइव कर सके। फाइनली ऑयल क्राइसिस खत्म हो गए और मोटेल से पटेल को अच्छा खासा प्रॉफिट होने लगा और देखते ही देखते वो मोटेल बिजनेस के मालिक बन गए। ये स्टोरी बहुत ही इंपॉर्टेंट है धंधे फ्रेमवर्क को समझने के लिए। Rule number 1, buy existing business. जैसा कि हम सब जानते हैं कि किसी भी बिजनेस को स्टार्ट करने में बहुत टाइम लगता है और इतना एफर्ट लगाने के बाद भी ये जरूरी नहीं है कि आपको उस बिजनेस से अच्छा प्रॉफिट हो। इसीलिए पटेल्स ने एग्जिस्टिंग मॉडल बिजनेस को ही खरीदा। वो इनोवेशन करने गए, क्योंकि इनोवेशन करने से पहले जरूरी है कि आपके पास थोड़ा बहुत कैपिटल हो जिससे आपके लगाए गए पैसे डूब जाए तब भी आपको कुछ खास फर्क ना पड़े। यानी नई नई कंपनी के स्टॉक खरीदने से बेहतर है आप उन कंपनी में इन्वेस्ट करें जो कंपनी सालों से एग्जिट करती हो, जिसकी मार्केट में अच्छी पोजीशन हो और जिनका बिजनेस मॉडल सही तरीके से काम कर रहा हो। Rule number 2, buy businesses with ultra slow rate of change. Warren Buffett कहते हैं कि change is enemy of investment, इसीलिए हमें ऐसे बिजनेस में इन्वेस्ट करना चाहिए जिसका रेट ऑफ चेंज काफी स्लो हो। For example Coca Cola, McDonald आज से 20 साल पहले थे, आज भी है और बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आने वाले 20 सालों के बाद भी मौजूद होंगे। लेकिन अगर दूसरी तरफ बात करें इंस्टाग्राम, फेसबुक, नेटफ्लिक्स जैसी टेक्नोलॉजी कंपनी की तो उनका कुछ कहा नहीं जा सकता, क्योंकि technology company rate of change बहुत ही हाई होता है। आज से 20 साल पहले हम ओरकुट और याहू यूज़ करते थे और आज हम फेसबुक यूज़ करते हैं। क्या पता आने वाले सालों में गवर्नमेंट पॉलिसी चेंज हो जाए जिससे कोई और प्लेटफॉर्म बूम में आ जाए। इसीलिए अपना कैपिटल उसी कंपनी में इन्वेस्ट करो जिसमें रातों रात चेंजेस होने का चांसेस ना के बराबर हो, क्योंकि investment का फर्स्ट रूल है safety of capital. Rule number 3, focus on arbitrage. मान लीजिए कि कोई साड़ी मुंबई में 15,000 में मिल रही है, लेकिन वही सेम साड़ी सूरत में 10,000 में मिलती हो, तो अगर हम सूरत से 10,000 में साड़ी खरीद कर मुंबई में 15,000 में बेचते हैं तो इसे आर्बिट्राज टेक्निक कहते हैं। अब हमने जिस आर्बिट्राज की बात की वो प्लेस की आर्बिट्राज थी, मतलब कि दो जगहों पर प्राइस का डिफरेंट को एक्सप्लॉइट करके हमने पैसे कमाए। ये सेम चीज टाइम के साथ भी हो सकती है। फॉर एग्जाम्पल, गोल्ड की कीमत आज 50,000 रुपये है और महीने के बाद ही ये गोल्ड 55,000 का होने वाला है, तो ऐसे एक महीने बाद गोल्ड सेल करके प्रॉफिट अर्न करते हैं तो उसे आर्बिट्राज ऑफ टाइम कहेंगे। इसीलिए आपको भी इन्वेस्टिंग के दौरान आर्बिट्राज पे फोकस करना है। Rule number 4, businesses at big discount. Warren Buffett कहते हैं जब लोग लालची हो रहे हो तब आप थोड़ा सा डर जाओ, और जब डर कर लोग स्टॉक सेल कर रहे हो तो आप थोड़ा सा लालची होकर उस स्टॉक को कम प्राइस में खरीद लो। इस तरह से आपको स्टॉक तब बाई करना चाहिए जब मार्केट डिप्रेस कंडीशन में हो। फॉर एग्जाम्पल 1987, 2008 या फिर रिसेंटली कोविड सिचुएशन में स्टॉक मार्केट बहुत ही नीचे चला गया था। अगर आप उस टाइम मार्केट में इन्वेस्ट किया होता तो अभी आप अच्छे खासे प्रॉफिट में होते। इन्वेस्टिंग करते समय कंपनी के वैल्यू पर ध्यान देना चाहिए। जब कंपनी या इकोनॉमी खराब हालात में होती है तब कई बार अच्छी कंपनी सस्ते वैल्यूएशन में मिल जाती है। जब कंपनी किसी शॉर्ट टर्म प्रॉब्लम में फंस जाती है तब लोग उस कंपनी के शेयर बेच देते हैं, जिससे वो बिजनेस सस्ते वैल्यूएशन पर मिल जाता है। यहाँ पर हम किसी ऐरे गहरे बिजनेस की बात नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं वो बिजनेस की जो फंडामेंटली स्ट्रोंग हो और जिन्हें आप समझते हो। अगर वो बिजनेस किसी शॉर्ट टर्म प्रॉब्लम की वजह से खराब हालत में है और आप उस बिजनेस के लॉन्ग टर्म परफॉर्मेंस के बारे में कॉन्फिडेंट हो तब आप उस बिजनेस में इन्वेस्ट कर सकते हो। एक बात याद रखो, investment या बिजनेस में मिलने वाले रिजल्ट्स आप कितने ज्यादा मार्जिन से स्टॉक बेच रहे हो इस पे नहीं, बल्कि कितने ज्यादा डिस्काउंट में स्टॉक खरीद रहे हो इस पे डिपेंड करता है। फॉर एग्जाम्पल, किसी प्रॉपर्टी का प्राइस अगर 1 करोड़ है और उसे आप 80 लाख में खरीदते हो तो बाई करते टाइम आपका 20 लाख का प्रॉफिट होगा। Rule number 5, Buy businesses with moat. अगर आप किसी भी बिजनेस में पैसा लगाते हो तो आपको ये पता होना चाहिए कि आपके बिजनेस की वो कौन सी खास बात है जो उसे अपने कॉम्पिटिटर से बेटर बनाती है, जिसे ऑथर मोट कहते हैं। मोट का मतलब किले की बड़ी बड़ी दीवारों के नजदीक बनाई हुई खाई, जिससे दुश्मन के अंदर आने का चांसेस ना के बराबर हो जाए, जिसमें मोट कई तरह के हो सकते हैं, जैसे कि इंडिया में IRCTC जैसा दूसरा रेलवे नेटवर्क नहीं बना सकते, भले ही आपके पास कितने भी पैसे क्यों ना हो, क्योंकि उसे गवर्नमेंट ने प्रोटेक्ट करा है। एग्जाम्पल के तौर पे आपकी किराना स्टोर है तो कोई भी आपके स्टोर के सामने दूसरा स्टोर खोल सकता है, क्योंकि आप पे गवर्नमेंट का कोई कंट्रोल नहीं है। लेकिन अगर आपकी कंपनी सिविल एक्सप्लोसिव मानो गोला बारूद बनाती है तो कोई भी ऐरा गैरा आके बॉम्ब की फैक्ट्री नहीं लगा सकता, क्योंकि गवर्नमेंट ने कुछ ही कंपनीज को इसका लाइसेंस दिया हुआ है। पर ऑलमोस्ट ना के बराबर चांसेस है कि वो नई नई कंपनीज को बॉम्ब बनाने की परमिशन दे। तो एक तरह से गवर्नमेंट तो कुछ इंडस्ट्री को कंपटीशन से बचाती है और मोट की तरह काम करती है। ब्रांड इमेज पैटर्न और डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क तो एक तरह के मोट ही है। जैसे कोई नई नई कंपनी के हैंड सैनिटाइजर कुछ खास नहीं बिकेंगे, लेकिन वही सैनिटाइजर अगर रेकिट अपने ब्रांड डिटोल के अंदर बेचे तो खूब बिकेंगे, क्योंकि उनके पास पहले से ही ब्रांड इमेज का मोट है और कोई नई कंपनी के लिए उसे तोड़ना मुश्किल होगा। तो कोई भी शेयर खरीदने से पहले आप खुद से पूछिए कि कोई कॉम्पिटिटिव एडवांटेज है या नहीं। सो दोस्तों, I hope कि इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ सीखने को जरूर मिला होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।